हेलो फ्रेंड्स, ये है Electric board और इसमें जो है ये switch, बल्ब का जो ये switch है वो ठीक से काम नहीं कर रहा है, ब्लिंक कर रहा है बल्ब। और ये जो switch है प्लग का switch, वो जाम हो चुका है। इसमें हैवी लोड लगाने के कारण इसका switch जो है वो, वो पिघल गया अंदर में और वो जाम हो गया। ये ऑफ ही नहीं होता है, ऑन तो हो, ऑन हमेशा रहता है और ये ऑफ नहीं होता है। इसमें ही-, हीटर लगा दिया गया था जिसके कारण ये देख सकते हो आप, ये थोड़ा सा काला भी हो गया है। हैवी लोड लगाने के कारण ये जाम हो गया है। तो चलिए इसे हम रिप्लेस करेंगे। यहाँ पे हम दो switch को रिप्लेस करेंगे। तो सबसे पहले इसका, इसके हम ओपन करेंगे, जितना भी स्क्रू है इसे हम ओपन कर देंगे और इसमें जो सप्लाई आ रही है इसका फ्यूज निकाल देंगे और इसमें जो सप्लाई आता है उसे हम निकाल देंगे। जब भी आप ये काम करना है तो इसमें हम पहले ये निकाल देना। अभी हमने निकाले हैं क्योंकि इसमें हम, हमको चेक, चेक करना है कुछ सही से वायरिंग किया गया है या फिर नहीं किया गया है। यहाँ पे जो टेस्टर है इसी टेस्टर से हम चेक करेंगे किसमें फेज आ रहा है किसमें न्यूट्रल आ रहा है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये जरा भी हिलता है ये switch तो बल्ब ब्लिंक करता है, मतलब कि इस switch को भी हमें चेंज करना होगा, वो सही से काम नहीं कर रहा है। हमें दो switch को यहाँ पे चेंज करना है, रिप्लेस करना है। तो चलिए इसका स्क्रू को हम पहले हम निकाल देंगे। इसके स्क्रू को निकालने के बाद यहाँ पर जितना भी वायर लगा हुआ है सारे वायर को निकाल देंगे। यहाँ पर जितना भी रेड कलर का वायर है सारा फेज का वायर है, यानी कि फैन का जो, फैन का जो वायर होगा वो रेड होगा या फिर बल्ब का या किसी बल्ब का होगा वो रेड होगा, और ब्लू कलर का जो वायर है वो न्यूट्रल है। तो हम यहाँ पर switch को निकाल दिए और यहाँ पे हम दूसरा switch को लगा रहे हैं। जितना भी ब-, जितना भी switch है यहाँ पे सारा switch का जो नीचे वाला पिन है वो एक कॉमन वायर से कनेक्ट होगा। नीचे वाला जितना भी पिन है होल, उसे हम स्क्रू को पहले ढीला कर देंगे और एक कॉमन वायर को आपस में सभी को जोड़ देंगे। switch को पहले यहाँ पे फिक्स कर देते हैं और एक सिंगल वायर से आपस में कनेक्ट कर देंगे। मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगा किस तरीका से ये एक सिंगल वायर से आपस में सारा पिन कनेक्टेड है, हरा switch का नीचे वाला पिन। इस switch को यहाँ पर लगा देंगे। ये शायद यहाँ पर ठीक से नहीं लग रहा है, इसे हमें थोड़ा सा काटना होगा। थोड़ा सा काटने के बाद ये आसानी से लग जाएगा। कि अब जो नया नया switch आ रहा है उसका शायद थोड़ा सा बड़ा रहता है, हैवी रहता है, इसीलिए ये ठीक से नहीं लग पा रहा था। अब देख तो ये लग गया है। और मैं अब आपको यहाँ पर दिखाता हूँ एक वायर, एक जो वायर होगा वो नीचे वाला सारा switch को आपस में जोड़ेगा। लेकिन उससे पहले एक और switch है उसे भी हम लगा देते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो अभी हम switch लगा रहे हैं ये प्लग के लिए लगा रहे हैं ये switch, और अभी जो switch लगा रहे हैं वो हम ये अच्छी क्वालिटी का switch हम लगा रहे हैं। आप जब भी कोई भी सामान लगाओ तो आप अच्छी क्वालिटी का ही लगाना। और switch का जो ऊपर वाला पिन है वहाँ पे एक प्लग का एक वायर लग जाएगा और इसे हम अच्छे से टाइट कर देंगे। चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ ये सारा वायर का जो connection है वो कैसे किया गया है। ये जो आप देख सकते हो ये वायर है सारा switch में नीचे वाला आपस में कनेक्टेड है और इसमें एक और वायर लगेगा जो कि फेज सप्लाई आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ये ब्लू वाला जो वायर है ये फेज का सप्लाई है, इसको इसमें लगा देंगे, यानी कि सब में हम फेज आ, आ चुका है।
और ये जो वायर है इसे हम लगा देंगे ऊपर वाला, यानी कि ये बल्ब वाला होगा या फिर फैन वाला वायर होगा। जो जो वायर इसमें से ओपन हुआ है वो उसे हम लगा देंगे सही से। और यहाँ पे हम सारा स्विच को चेक कर लेंगे कि सारे स्विच में जो पिन लगा हुआ, स्क्रू लगा हुआ है वो अच्छे से टाइट से लगा हुआ है या फिर नहीं लगा हुआ है। यदि ये स्क्रू ढीला रहता है तो हल्का हल्का स्पार्क करेगा और स्पार्क करने के कारण वो आग लग जाता है। स्पार्क करेगा फिर हीट होगा, हीट जनरेट होने के कारण वो आग लग जाता है। इसलिए आप जब भी electrical wiring करो उसका हर एक स्क्रू को बहुत ही अच्छे से टाइट कर देना। हम इसे सारा अच्छे से फिट कर दिए हैं, इसके सारा स्क्रू को भी लगा देते हैं। उसके बाद मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ ये अच्छे से वर्क कर पा रहा है या फिर नहीं कर पा रहा है। इस, इसके सारे स्क्रू को भी अच्छे से हम टाइट कर देंगे। देख सकते हो अब ये बहुत ही अच्छे से वर्क कर रहा है।